हेलो फ्रेंड्स, मैं नीतीश कुमार आपका आपके YouTube channel INVESTFOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। हम बात करने वाले आज दोबारा आ, किस चीज से रिलेटेड, निफ्टी के व्यू से रिलेटेड, ओके, और अलग-अलग यहाँ पर इन, आ, जो मिड कैप स्मॉल कैप है वो इंडेक्स को भी रिव्यू करेंगे, एज वेल एज यहाँ पर कुछ स्टॉक्स आपको बताए जाएँगे जहाँ पर अच्छे खासे पैसे आपको बनते हुए नजर आएँगे। तो ये वीडियो की तरफ आगे बनते बढ़ते हैं। बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, रिक्वेस्ट करूंगा INVESTFOREVER चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट करिए ताकि इस तरह की वीडियो मिलती रहे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करिए। ट्रेडिंग दिल से इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर शॉर्ट वीडियोस बनाई जाती है और अच्छे खासे यहाँ आपको नॉलेज दी जाती है। इसके अलावा यहाँ कुछ स्टॉक्स है जो आपको स्विंग में अच्छे खासे पैसे दे सकते हैं, तो यहाँ पर भी आपको ध्यान रखना है। आ, और आप हमें यहाँ पर ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि ट्विटर पे मैं यहाँ पर डेली यहाँ पर चार्ट वगैरह डाल रहा हूँ और आपको बता रहा हूँ कि किस तरीके से यहाँ पर ब्रेकआउट हो रहे हैं, ओके। और, और भी यहाँ पर और अच्छा करता हुआ नजर आऊंगा, जिस यहाँ पर मैं आपको कहाँ पर एंट्री ली है, कहाँ पर एग्जिट लिया है, उसके हिसाब से आपको बताऊंगा, तो आप और भी ज्यादा अच्छे खासे तरीके से यहाँ पर और कर, अच्छा कर पाएंगे। वीडियो को फॉलो कर लीजिएगा। प्लेलिस्ट है यहाँ, प्लेलिस्ट टेक्निकल की चार वीडियोज है, जाके देखिएगा, तो और भी वीडियोज उसमें आने वाली है, तो आपको इस चीजें समझ में आएंगी। तो यही है। तो आइए वीडियो की तरफ और आगे यहाँ पर बढ़ते हैं। देखिए DOW JONES कल किस तरीके से यहाँ पर अपसाइड डाउन होती हुई नजर आई, नीचे खोला, ओके, और गैप डाउन ओपन ओपन होने के बाद यहाँ पर एक कंसोलिडेशन, फिर उसके बाद ऊपर। तो इसी तरीके का माहौल आज यहाँ पर अगर बात करें इंडियन मार्केट निफ्टी में भी होता हुआ नजर आ सकता है। यहाँ पर देखिए इंडिया VIX काफी नीचे आ चुका है, ओके, और ये कोशिश कर रहा है अब ऊपर जाने की। याद रखिए ये जो लाइन है, ओके, सत्रह की, यहाँ पर ये इसने क्रॉस करी तो यहाँ पर एक तेजी होती हुई नजर आएगी, तो इसका मतलब है यहाँ पर मार्केट में गिरावट होती हुई नजर आएगी। तो अब क्या, तो अब हम बात कर लेते हैं सिंपल मार्केट से रिलेटेड। तो हम यहाँ पर देख लीजिए, जो कल मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर एक सपोर्ट है, तो उसी सपोर्ट को यहाँ पर नीचे, नीचे की तरफ टेस्ट करके ऊपर जाता हुआ दिखाई दिया मार्केट, ओके। यहाँ पर वॉलेटाइल, वॉलेटाइल है मार्केट, बट आपको मैं आपको दिखाया भी था F I S D I S F I S किस तरीके से यहाँ पर अब बाइंग करना शुरू कर दिया है। इसके ऊपर यहाँ पर इन्होंने क्लोज दिया है। अगेन कल देखिए डोजी बनी थी, मैंने कहा डोजी का हाई क्रॉस किया, तेजी होगी, तो यहाँ पर तेजी हुई। अगेन यहाँ पर डोजी बनती हुई नजर आई है, ओके। तो यहाँ पर अगर इसका हाई क्रॉस कर दिया, जो क्या है सोलह हजार छह सौ छब्बीस, इसे क्रॉस किया तो यहाँ पर एक रेजिस्टेंस नजर आता है, जो कि यहाँ पर कितना है सोलह हजार सात सौ का। हो गया सोलह हज़ार सात सौ को यहाँ पर इसने क्रॉस किया। ओके तो और यहाँ पर एक और रेजिस्टेंस साथ में नज़र आता है सोलह हज़ार आठ सौ। तो ये दो सोलह हज़ार सात सौ और सोलह हज़ार आठ सौ दो रेजिस्टेंस है। ओके और इसे क्रॉस कर दिया तो याद रखिए तेज़ी होती हुई नज़र आएगी। तो अभी क्या नज़र आता है? अभी ये नज़र आता है कि शायद ये एक आध दो दिन में यहाँ पर इस लेवल को, ओके, इन दोनों लेवल को टेस्ट करेगा। टेस्ट करके टच करके नीचे आता हुआ दिखाई देगा। क्यों नीचे आएगा? क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आर एस आई ओके ऊपर की तरफ़ जाती हुई नज़र आ रही है 66 67 हो चुकी है, ओके, और जब इतनी आर एस आई हो जाती है उसके बाद यहाँ पर गिरना तय होता है। यहाँ पर अगर हम देखूँ तो आपको बता सकता हूँ कि देखिए बार बार ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद थोड़े दिन रहा और थोड़े दिन रहने के बाद फिर यहाँ पर गिरावट हुई, क्योंकि ये ऊपर जाने का नीचे डेफिनेटली आता है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। तो कभी भी एक गिरावट होती हुई नज़र आ सकती है। अब गिरावट कब आएगी नोबडी नोज, बट यहाँ पर हो मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है कि यहाँ पर इसे टेस्ट करने के बाद यहाँ पर चीजें नीचे आती हुई दिखाई देगी। इसके अलावा NIFTY BANK, NIFTY BANK आपके सामने है। ओके, यहाँ पर मैंने आपको बताया था ये इसके लिए रेजिस्टेंस है, इसे क्रॉस किया तो तेजी होगी। तो यहाँ पर देखिए फाइनली इसे यहाँ पर क्रॉस कर दिया है और अब इसके लिए ये बन गया सपोर्ट छत्तीस हजार छियानवे का। ओके, यहाँ पर इसने छत्तीस हजार सौ के आसपास का यहाँ पर सपोर्ट बन गया है। जब तक यहाँ पर ये इंटैक्ट है तब तक ठीक है, अगर यहाँ पर गिरावट हुई तो फिर नीचे आता हुआ दिखाई दे सकता है। ओके, और अदरवाइज यहाँ पर अब चांसेस है कि ये शेयर NIFTY BANK सैंतीस हजार एक सौ छियालीस की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई देगा और दूसरा सैंतीस हजार सात सौ छह सौ की तरफ यहाँ पर बढ़ता हुआ दिखाई देगा। तो इन लेवल की तरफ ध्यान दीजिएगा। तो इसका मतलब क्या है, निफ्टी के बैंक के जो शेयर्स हैं उसमें यहाँ पर तेजी होती हुई दिखाई देगी। मिड कैप की बात करें तो मिड कैप आप यहाँ पर देख सकते हैं, मिड कैप अच्छे खासे यहाँ पर भागते हुए नजर आ रहे हैं। अट्ठाईस यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो कल रेजिस्टेंस था उसे भी यहाँ पर क्रॉस करते हुए दिखाई दे रहा है। अब अब इसका नेक्स्ट टारगेट क्या है, देखिए एक यहाँ पर एक बेहतरीन लेवल पे रुका है पहली बात तो। ओके, इसे इसी लेवल को जो इसका खुद का लेवल है ये यहाँ पर क्रॉस करना बहुत जरूरी है। ओके, इसे क्रॉस कर दिया तो यहाँ पर ये सीधे उनतीस हजार छह सौ और सात सौ की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई देगा। ओके, तो यहाँ पर हो सकता है कि यहाँ पर थोड़ा सा एक दिन कंसोलिडेशन हो, फिर उसके बाद भागता हुआ दिखाई दे, या फिर भागे और उसके बाद गिरता हुआ दिखाई दे। तो देखते हैं कि आज मार्केट में किस तरीके का मूड रहता है। ओके, इसके अलावा NIFTY SMALLCAP, इसे भी यहाँ पर देख लीजिए। NIFTY SMALLCAP यहाँ पर डोजी बनी थी, डोजी बनने के बाद यहाँ पर अगेन यहाँ पर तेजी होती हुई दिखाई दी। को चांसेस है कि यहाँ पर ये जो स्मॉल कैप है इस लेवल तक जाके फिर थोड़ा बहुत यहाँ पर गिरता हुआ नजर आएगा और उसके बाद यहाँ पर फिर तेजी होती ही नजर आएगी नेक्स्ट राउंड की। बट अभी कोशिश ये रहेगी कि शायद ये इस लेवल को या इस लेवल को टच करके फिर नीचे आए। तो यहाँ पर अभी थोड़ी सी तेजी मेरे हिसाब से हो सकती है। तो ये अब बात करते हैं कुछ स्टॉक्स की जहाँ पर आज आपके पैसे बनते हुए नजर आएँगे। तो सबसे पहले शॉर्ट की बात करते हैं कि कहाँ पर सेलिंग कर रहे हैं।
सीएसबी बैंक, ओके, यहाँ पर आपको एक सेल होता हुआ दिखाई दे सकता है और बाइंग भी साथ में दिखाई दे सकता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक बेहतरीन सपोर्ट नजर आता है, सपोर्ट के पास ही आया है। अगर यहाँ पर इस लेवल को निकाल देता है 219 का, तो याद रखिए तेजी होती हुई दिखाई देगी जो 228 तक इसे लेके जाएगी। ओके, 228 या 234 तक इसे लेके जाएगी। बट अगर इसने यहाँ पर इस सपोर्ट को तोड़ दिया तो याद रखिए नीचे की तरफ जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो जब नीचे जाए तो सब यहाँ पर सेलिंग का आएगा, अदरवाइज यहाँ पर नीचे नहीं जाता। यहाँ पर कोई कैंडल ऐसी बनती है जो इसे ऊपर ले जाती है तो यहाँ पर तेजी भी हो सकती है। तो मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है कि यहाँ पर अगर मार्केट गिरी तो यहाँ पर सेल आ सकता है। क्यों? क्योंकि इसके रिजल्ट थोड़े से यहाँ पर कमजोर थे। इसके अलावा साइंट, इसके भी रिजल्ट कमजोर थे। ओके, तो यहाँ पर भी सेम एज it is अगर हम देखें तो यहाँ पर ग्रेव स्टोन यहाँ पर कैंडल बनती हुई नजर आ रही है। जब इस तरह की कैंडल बनती है तो इसे बस अपना या तो वैसे बेहतरीन सपोर्ट है। ओके, आ, तो बेहतरीन सपोर्ट सात सौ छियासी के पास है, तो यहाँ पर कोशिश करेगा छियासी को टच करके ऊपर जाए। मार्केट में ऑलरेडी गिरावट हो गई है। ओके, तो मुझे नहीं लगता और ज्यादा ये शेयर गिरेगा, शायद थोड़ा एक आध दिन कंसोलिडेट करने के बाद फिर भागता हुआ नजर आ सकता है अगर मार्केट, क्योंकि ये शेयर अभी तक भागा नहीं है और काफी बेहतरीन शेयर नजर आता है। अब इसके बाद एक और शॉर्ट मैं आपको बता देता हूँ जहाँ पर मार्केट में ये गिरावट होती हुई नजर आ सकती है। एल्कन इंजीनियरिंग, यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पर इसने अपना हाई निकाला, हाई निकालने का गिरावट हुई। ओके, तो अब ये एक लेवल है जो मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए, ये अगर इसने यहाँ पर इस, इस पर्टिकुलर पॉइंट से 300, 300 से अगर नीचे आया तो याद रखिए गिरावट, अगर अदरवाइज यहाँ पर एक आध दिन के लिए कंसोलिडेशन भी हो सकती है। तो इसकी तरफ भी आपको क्या करना है, ध्यान देना है। इसके अलावा एक और शॉर्ट मैं आपको दे देता हूँ, India mart. Okay, India mart में भी गिरावट आ सकती है। क्यों आ सकती है? क्योंकि नंबर कमजोर आए हैं। ओके, और यहाँ पर अपने रेजिस्टेंस के पास है, तो यहाँ पर ज़्यादा गिरावट तो नहीं। ओके, साथ में यहाँ पर सपोर्ट भी सामने नजर आता है कि यहाँ पर ही आ जाए, बट या हो सकता है कि तेजी भी हो जाए। तो दोनों तरीके से आपको तैयार रहना है, आपको बस समझ के चलना है कि यहाँ पर मार्केट में एग्जैक्टली होने के वाला है। तो ये हो सकता है कि आज के दिन थोड़ा सा ऊपर आए, ओके, चार चार हजार तीन सौ पंद्रह के आसपास, इसे टच करके फिर यहाँ पर मार्केट नीचे आता हुआ दिखाई दे। अब यहाँ पर कंसोलिडेशन होने के बाद फिर तेजी होती हुई दिखाई देगी, और अगर इस लेवल को निकाल दिया इसने 4333, तो याद रखिए एक तेजी होगी जो इसे चार हजार छह सौ उनतीस तक लेके जाती हुई नजर आएगी। तो अब बात करते हैं कुछ ऐसे स्टॉक जहाँ पर अच्छे खासे पैसे आपके आज बनते हुए नजर आ सकते हैं बाइंग करने पर, बाइंग इन द सेंस यहाँ पर INTRADAY करने पर अच्छे खासे पैसे बन सकते हैं। सबसे पहले जीएसएफसी याद रखिए यहाँ पर एफ़ ने दबा के पैसे लगा रखे हैं। ओके, यहाँ पर दबा के माल खरीदा है और अच्छे खासे बेहतरीन रिज़ल्ट यहाँ पर आते हुए दिखाई दिए। तो अब क्या, अब ये कि यहाँ पर देखिए डोजी बनी है। ओके, अगर इस डोजी को अच्छे रिज़ल्ट है बहुत काफी बेहतरीन है। इस डोजी को मुझे लगता है यहाँ पर इससे आज कोशिश करेगा एक सौ चौवालीस के ऊपर गया तो एक तेजी होती हुई दिखाई देगी जो INTRADAY में एक सौ उनचास ओके और एक सौ बावन तक, और यहाँ पर अगर बात करूँ थोड़े से स्विंग में एक सौ इकहत्तर तक जा सकता है, तो अच्छे खासे पैसे बनेंगे। इसे स्विंग के पर्पज से याद रखिएगा, अच्छे खासे जीएसएफसी में पैसे बनते हुए नजर आएँगे। हैप्पीएस्ट माइंड्स, हैप्पीएस्ट माइंड की तरफ आपको ध्यान देना है। काफी बेहतरीन नंबर आईटी में इस तरीके के नंबर आते हुए दिखाई नहीं दिए। तो यहाँ पर हम जैसे कि मैंने ऑलरेडी यहाँ पर चार्ट भी डाल दिया था कि यहाँ पर राउंडिंग बॉटम बना रहा है, तो सबसे बेहतरीन लेवल यहाँ पर नजर आता है ये वाला। ओके, यहाँ पर शायद इसे टच करके थोड़ा सा नीचे आए। ओके, और उसके बाद चीजें और ऊपर जाती हुई नजर आएगी। मैं इसे लॉन्ग टर्म, मैंने तो इसे बीस पंद्रह बीस साल के लिए छोड़ दिया है, क्योंकि ये शेयर ऐसा है जो करोड़पति बनाने वाला है। इसमें बस जितना गिर रहा है उसे खरीदते रहो और पैसे बनता रहेगा। तो यहाँ पर बात करें पंद्रह सौ अठारह सौ तक के ये शेयर जाएगा ही जाएगा, मुझे पूरा विश्वास है। और इसके अभी शॉर्ट टर्म की बात करें तो ग्यारह सौ रुपये, ग्यारह सौ साठ, ग्यारह सौ सत्तर तक जाता हुआ नजर आता है। इसके अलावा हम बात करेंगे परसिस्टेंट सिस्टम, अगेन बेहतरीन नंबर यहाँ पर कंपनी ने शो कर दी है। ओके, और यहाँ पर खड़ा हुआ है यहाँ बिल्कुल रेजिस्टेंस के आसपास। अगर यहाँ पर जो इसका कल का आई है छत्तीस दस, इसे निकाल दिया तो याद रखिए एक तेजी होगी जो इसे उनतालीस हजार तक, उनतालीस सौ रुपए तक यहाँ पर लेके जाती हुई दिखाई देगी। इसके अलावा एम्फेसिस, इस पर्टिकुलर शेयर की तरफ भी आपको ध्यान देना है। बिल्कुल सपोर्ट रेजिस्टेंस के पास खड़ा हुआ है, कुछ ऐसी कैंडल बनी और इसने अपना हाई बाईस सौ चौहत्तर का निकाला, तो एक तेजी होगी जो इसे तेईस सौ बहत्तर तक लेके जाएगी और तेईस सौ बहत्तर को भी क्रॉस कर दिया तो चौबीस सौ छत्तीस और उसके बाद पच्चीस सौ, तो ये कुछ लेवल है यहाँ तक ये स्टॉक जाता हुआ नजर आता है। इसके अलावा राजरतन ग्लोबल, इस पर्टिकुलर शेयर की तरफ भी ध्यान देना है। ओके, इसने अपना हाई निकाला तो एक राउंड, सेकंड राउंड की यहाँ पर तेजी होती हुई दिखाई देगी। तो यहाँ पर आठ सौ पचासी का लेवल है, ये क्रॉस हुआ तो अच्छा खासा पैसा यहाँ बनेगा। S R F, S R F की तरफ ध्यान देना है। देखिए यहाँ पर ब्रेकआउट बिल्कुल खड़ा हुआ है, ब्रेकआउट पे बेहतरीन रिजल्ट। ओके, और को, हो सकता है ये यहाँ पर चौबीस सौ सत्तासी का आज लेवल निकालने के बाद फिर नीचे आता हुआ दिखाई दे और फिर उसके बाद सेकंड राउंड ऑफ यहाँ पर तेजी हो, तो यहाँ पर अच्छी खासी तेजी दिखाई देती है, तो इसकी तरफ भी आपको ध्यान देना है। इसके अलावा एमसीएक्स, इसकी तरफ भी ध्यान देना है। एमसीएक्स यहाँ पर आप देखें तो देखिए यहाँ पर आ, इसने अपना हाई निकाला तो यहाँ पर सेकंड यहाँ पर तेजी होती दिखाई देगी चौदह सौ इकतालीस तक। ओके, चौदह सौ इकतालीस एक बार निकल गया तो याद रखिए और भी ज्यादा यहाँ पर तेजी होती दिखाई देगी चौदह सौ बानवे रुपए तक। INTRADAY की बात कर रहा हूँ तो INTRADAY में आपको इसकी तरफ ध्यान देना है। इसके अलावा एस बी आई कार्ड्स काफी बार मैं आपको बता चुका हूँ एस बी आई कार्ड्स की तरफ की बात, एस बी आई कार्ड पे ध्यान रखिए। देखिए अच्छा खासा पैसा ऑलरेडी बन गया है। इसने आठ सौ नब्बे का हाई निकाला, ओके, तो एक तेजी होती हुई दिखाई देगी नौ सौ इकतालीस तक, तो इसकी तरफ भी आपको ध्यान देना है। डोजी बनती हुई दिखाई दे रही है, हाई को निकालना बहुत जरूरी है और इसको हो भी सकता है कि यहाँ से शायद मार्केट गिरावट हो तो यहाँ पर भी गिरावट हो सकती है। तो ये कुछ पर्टिकुलर स्टॉक्स है, ओके, जहाँ पर आपको ध्यान देना है, जहाँ पर अच्छे खासे पैसे आपके बनते हुए नजर आएंगे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना। वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर करना, ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, ट्विटर पे फॉलो करिए ताकि इस तरह की वीडियो मिलती है। So thank you so much for plus.